गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। इस वीडियो में हम प्राचीन भारत के जो पुरातात्विक स्रोत हैं उनके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब करें ताकि आपको नए नए नोटिफिकेशन मिलें, आप इतिहास से संबंधित नई नई जानकारी प्राप्त कर सकें। और बेल बेल आइकन को दबाइएगा, आपको नए नए नोटिस नोटिफिकेशन मिलेंगे। और प्राचीन भारत के जो पुरातात्विक स्रोत हैं उनके बारे में महत्वपूर्ण जानकारी हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, प्राचीन जो भारतीय इतिहास है इसको जानने के लिए पुरातात्विक स्रोत सर्वाधिक महत्वपूर्ण एवं प्रमाणिक स्रोत हैं। देखिएगा, जहाँ पर साहित्यिक स्रोतों से स्थिति स्पष्ट नहीं होती वहाँ पुरातात्विक सामग्री हमारे लिए सबसे अधिक उपयोगी है। और पुरातात्विक स्रोतों में अभिलेख, भूमि अनुदान पत्र, मुद्राएं, स्मारक, स्मारक एवं भवन, मूर्तियाँ, चित्रकला एवं उत्खनन में जो प्राप्त अन्य सामग्री है वो आती हैं। इन्हीं सब के बारे में हम इस वीडियो में पढ़ेंगे जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो देखिएगा, पढ़ते हैं पुरातात्विक स्रोत। भारत में पुरातत्व संबंधी कार्य का आरंभ यूरोपियों ने किया था। पुरातत्व के क्षेत्र में अपने अमूल्य योगदान के लिए एलेक्जेंडर कनिंघम को भारतीय पुरातत्व का जनक कहा जाता है। ठीक है, तो भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहते हैं? एलेक्जेंडर कनिंघम। अब देखिएगा पुरातात्विक स्रोतों में कौन कौन से स्रोत आते हैं। स्तंभ ताम्र अभिलेख और शिलालेख, सिक्के, मुहर, भूमि अनुदान पत्र, स्मारक एवं भवन, मूर्तियां, चित्रकला और उत्खनन में प्राप्त अन्य सामग्री। तो देखिएगा पुरातात्विक स्रोत हैं ये प्राचीन भारतीय इतिहास को जानने में महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। कई बार क्या है कि लिपि है जो प्राचीन काल की वो समझ में नहीं आती, तो फिर उस उस समय के जो भी पुरातात्विक स्रोत हैं इनको देखकर अंदाज़ा लगाया जाता है कि हाँ ऐसा कुछ हुआ होगा। ठीक है, तो देखिएगा सबसे प्राचीन अभिलेख मध्य एशिया का बोगजकोई का अभिलेख है। 1400 ईसा पूर्व में यह अभिलेख लिखा गया तथा इस अभिलेख पर इंद्र, मित्र, वरुण आदि वैदिक देवताओं के नाम मिलते हैं। तो ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि जो आपका 1400 ईसा पूर्व का जो अभिलेख है इस पर कौन से देवताओं के, वैदिक देवताओं के नाम मिलते हैं, वो हैं इंद्र, मित्र और वरुण।
प्राचीन भारत में सबसे ज़्यादा अभिलेख मौर्य शासक अशोक के मिलते हैं। अशोक के अधिकतर अभिलेख ब्राह्मी लिपि में है। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है कि अशोक के अभिलेख कौन सी लिपि में है? ब्राह्मी लिपि में है। अशोक के अभिलेख तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व के हैं। उत्तरी पश्चिमी भारत के कुछ अभिलेख जो अशोक के मिले वो खरोष्ठी लिपि में मिले हैं। मास्की, गुर्जरा, निटूर तथा उद्योगोलन से प्राप्त अभिलेखों में अशोक के नाम का स्पष्ट उल्लेख है। तो अशोक का अशोक नाम है वह कौन से अभिलेखों पर मिलता है? मास्की, गुर्जरा, निटूर, उद्योगोलन से, ठीक है। इन अभिलेखों से अशोक के धम्म व राजत्व के आदर्श पर प्रकाश पड़ता है। लगमान एवं सरेकुना से प्राप्त अशोक के अभिलेख यूनानी और आरेमाइक लिपियों में हैं, ठीक है। सर्वप्रथम अठारह ईस्वी में जेम्स प्रिंसेप ने ब्राह्मी लिपि में लिखित अशोक के अभिलेखों को पढ़ा था, ठीक है। दारा से प्रभावित होकर अशोक ने अभिलेख प्रचलित किए थे। आहत मुद्राओं की सबसे पुरानी निधियां पूर्वी उत्तर प्रदेश और मगध में प्राप्त हुई हैं। पुराने सिक्के तांबा, चांदी, सोना, सीसा धातु के बनते थे। आरंभिक सिक्के हैं वो चांदी के हैं। सातवाहनों ने सीसा के सिक्के चलाए थे। गुप्त शासकों ने सर्वाधिक सोने के सिक्के चलाए। तो ये क्वेश्चन भी कई बार आता है कि कौन से शासकों ने सर्वाधिक सोने के सिक्के चलाए, वो हैं आपके गुप्त शासक। भारत में सर्वप्रथम सोने की मुद्रा का प्रचलन इंडो बैक्ट्रियन ने किया था। सर्वाधिक सिक्के मौर्योत्तर काल के मिले हैं। सबसे ज्यादा सिक्के कौन से काल के मिले हैं? मौर्योत्तर काल के। आरंभिक सिक्कों पर चिन्ह मात्र मिलते हैं, लेकिन बाद के सिक्कों पर राजाओं और देवताओं के नाम तथा तिथियां भी उल्लेखित हैं। सर्वप्रथम लेख वाले सिक्के इंडो ग्रीक शासकों, हिंद यूनानी शासकों के स्वर्ण सिक्के हैं। सर्वप्रथम लेख वाले सिक्के इंडो ग्रीक शासकों के जो सोने के सिक्के हैं। पकाई मिट्टी के बने सिक्कों के सांचे ईसा की आरंभिक तीन सदियों के हैं। इनमें से अधिकांश सांचे कुषाण काल के हैं। पकाई मिट्टी के बने सिक्कों के जो सांचे हैं वो ईसा की आरंभिक तीन सदियों के हैं। इनमें से अधिकांश सांचे कुषाण काल के हैं। प्राचीन भारत में कुषाण काल से मूर्तियों का निर्माण प्रारंभ हुआ था। भरहुत, बोधगया और अमरावती की मूर्तिकला में जनसामान्य के जीवन की दशा ज्ञात होती है।
मंदिरों तथा स्तूपों से भारतीय संस्कृति वास्तुकला शैली का परिचय मिलता है, ठीक है। अजंता के चित्रों से तत्कालीन जनजीवन की अभिव्यक्ति होती है। हड़प्पा मोहनजोदड़ो से प्राप्त मुहरों से तत्कालीन धार्मिक स्थिति ज्ञात होती है। तो देखिएगा, हमने हड़प्पा मोहनजोदड़ो के बारे में भी पहले पढ़ा हुआ है और सिंधु घाटी सभ्यता की जो लिपि है उसके बारे में पहले पढ़ा हुआ है, तो पहले वाले वीडियोस को देखिएगा। मूर्तियों की निर्माण शैली में गांधार कला की शैली पर विदेशी प्रभाव दिखाई देता है, जबकि मथुरा कली की शैली है वह है पूर्णतया पूर्णतया स्वदेशी। तो गांधार कला विदेशी है, मथुरा कला स्वदेशी है। बसाड़ से प्राप्त मिट्टी की मुहरों से व्यापारिक श्रेणियों की जानकारी मिलती है। कश्मीर के नवपाषाणिक पुरास्थल बुर्ज होम से गर्तावास का साक्ष्य मिला है, जिनसे उतरने के लिए सीढ़ियाँ होती थी। तो नवपाषाण काल के बारे में भी हमने पहले पढ़ा हुआ है। उत्तर भारत के मंदिर नागर शैली, दक्षिण के द्रविड़ शैली तथा दक्षिणापथ के मंदिर वेसर शैली से निर्मित है। तो उत्तर भारत के नागर जो मंदिर है वो नागर शैली में है और आपके दक्षिण के हैं वो द्रविड़ शैली में है तथा दक्षिणापथ के जो मंदिर हैं वो वेसर शैली से निर्मित हैं। सर्वाधिक अभिलेख मैसूर से मिले हैं। प्रारंभिक अभिलेख गुप्त काल के पहले के प्राकृत भाषा में, लेकिन गुप्त और गुप्तोत्तर काल के अभिलेख संस्कृत भाषा में मिले हैं। यवन राजदूत हेलियोडोरस का बेस नगर विदिशा से प्राप्त गरुड़ स्तंभ लेख में दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व में भारत में भागवत धर्म के विकसित होने के साक्ष्य मिलते हैं। मध्य प्रदेश के एरण से प्राप्त वाराह प्रतिमा पर हूणराज तोरमाण के लेखों का विवरण है। परसीपोलिस और बहिस्तून अभिलेखों से ज्ञात होता है कि ईरानी सम्राट दारा ने सिंधु घाटी को अधिकृत कर लिया था। अभिलेखों में भारतवर्ष का उल्लेख हाथी गुम्बा अभिलेख, रेशम बुनकरों की जानकारी, मंदसौर अभिलेख तथा सती प्रथा के साक्ष्य भानुगुप्त के एरण अभिलेख से मिलते हैं। शिलालेखों का अध्ययन एपिग्राफी कहलाता है। सिक्कों के अध्ययन को मुद्रा शास्त्र कहा कहते हैं। तो शिलालेखों का अध्ययन है वह एपिग्राफी, सिक्कों का अध्ययन है वह मुद्रा शास्त्र। प्राचीनतम सिक्के आहत सिक्के जो पंचमार के सिक्के भी कहलाते हैं। इन्हीं सिक्कों को साहित्य में का, कार्षापण कहा गया है। ये सिक्के पांचवी शताब्दी ईसा पूर्व के हैं। इन सिक्कों पर पेड़, मछली, सांड, हाथी, अर्धचंद्र आदि कृतियां उत्कीर्ण हैं।
तो देखिएगा स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने प्राचीन भारत के जानकारी के लिए जो पुरातात्विक स्रोत हैं उनके बारे में इम्पोर्टेंट जो इन्फॉर्मेशन है वो प्राप्त की और आगे के वीडियोस भी हम आपको दिखाएंगे और इतिहास से संबंधित नई नई बातें आपको बताएंगे। धन्यवाद।